मैं हमारा फंड में होगा ठीक है, नहीं तो M P M L A के यहाँ जाएँगे, उसके यहाँ से फंड लाएँगे और उसका हम कंपाउंड करवाएँगे।
और जिस जगह पे गली उली का नहीं सही से बना हुआ है रोड, उसके लिए हम वो भी बनवाएँगे।
आप एक महिला हैं और महिला सीट भी है आपके पंचायत में, तो खास करके आप महिलाओं के लिए क्या करिएगा पाँच साल में? Safar Naya Bharat के इस नए सफ़र में आप सभी का स्वागत है। अभी हम चचघरा पंचायत में हैं और हमारे साथ आप देखेंगे बहुत सारे सम्मानित लोग हैं। हम यहाँ पे बात करेंगे और जानने का प्रयास करेंगे कि आज जमुआ प्रखंड के चचघरा पंचायत के भावी मुखिया प्रत्याशी संगीता कुमारी जी हैं और इनके साथ कदम से कदम मिला करके चलने वाले चचघरा पंचायत के सम्मानित लोग हैं। हम बात करेंगे और जानने का प्रयास करेंगे कि मुखिया पद के दावेदार हैं संगीता कुमारी जी, इनका लक्ष्य क्या है अपने पंचायत को बेहतर बनाने का, अपने पंचायत का विकास करने का, किस प्रकार से ये मुखिया बनने के बाद पंचायत की दिशा दशा और रंग रूप बदलने का काम करेगी। तो सबसे पहले संगीता जी, आपका स्वागत है Safar Naya Bharat में।
मेरे आदरणीय बुजुर्ग माता पिता एवं बड़े भाइयों सबों को प्रणाम, छोटों को बहुत सारा प्यार। मैं इस लक्ष्य से उतरी हुई हूँ कि मैं इस चचघरा पंचायत को एक अच्छी तरह से विकास कर सके।
आप एक महिला हैं और महिला सीट भी है आपके पंचायत में, तो खास करके आप महिलाओं के लिए क्या करिएगा पाँच साल में?
हम महिलाओं के लिए जो बेरोजगार से बैठी हुई हैं वे लोग के लिए हम पत्तल बनाना, साबुन बनाना और अगरबत्ती बनाने का यही घर पे ही उसका रोज़गार दिलवाएँगे।
और आप पाँच साल में अपने पंचायत का विकास किस प्रकार से करेगी?
हम हर उस गरीब लोगों को, बड़े बूढ़े गरीब जितने लोग हैं सबों को हम रोजी रोज़गार दिलवाएँगे। जैसे वृद्धा पेंशन है, इंदिरा आवास है, और जिस जगह पे नाले जैसे स्वच्छ नहीं है, हर जगह पे गंदगी है, उस जगह पे साफ़ सुथरा का हर तरह से जिससे पानी का व्यवस्था करवाएँगे। और जिस जगह पे गली उली का नहीं सही से बना हुआ है रोड, उसके लिए हम वो भी बनवाएँगे। एक बार हम सारे लोगों से उम्मीद करते हैं एक बार ये हमें जिताए, जिससे हम आगे इस चचघरा पंचायत का विकास कर सकें।
तो जैसा कि आपने सुना कि पाँच साल जो आने वाला है उसमें जो भी सड़कें नहीं बन पाई है उनको बनाने का काम करेगी। आप शिक्षा को क्षेत्र में आपके पंचायत जो है उसमें शिक्षा व्यवस्था उतना सुदृढ़ नहीं है, उसको लेकर के आप क्या काम करिएगा?
हम जिन जैसे बच्चों लोगों को अच्छा से शिक्षा नहीं मिल रहा है उसके लिए भी हम विकास करवाएंगे, प्रयास करवाएंगे।
अंतिम में पूरे पंचायत वासियों को क्या कहिएगा? आपका जो चुनाव चिन्ह है वो ब्रुश छाप है और आपका जो आठवां नंबर में है ब्रुश छाप, तो क्या कहिएगा पूरे पंचायत वासियों को?
हम पूरे पंचायत वासियों को ये कहते हैं कि एक बार हमें पूरी श्रद्धा से एक बार जिता के देखें कि उसके विकास के लिए हम क्या कर सकते हैं। सो वो देखें कि आगे हम विकास करते कि नहीं, एक बार अपनी वोट दे के हमें जिताए।
तो इनका कहना है कि एक बार हमें वोट दे करके जिताए, पूरे पंचायत के वासी इन्हें एक कीमती जो वोट है वो दे। उसके बाद प्रधान बनने के बाद इनका जो एक नई सोच है, एक नई उम्मीद है, एक नए जोश के साथ काम करेगी।
सबको कहते हैं कि ब्रुश छाप पर वोट देकर और जिताएँ।
और सभी महिलाओं, माता बहनों को क्या कहिएगा?
सभी माता बहनों को कहते हैं कि एक बार इसको मौका दें।
चलिए, इनका भी कहना है कि मौका दे और एक बार यदि मौका दे दिया जाए तो अच्छे तरीके से विकास हो सकता है। माता जी क्या कहिएगा आप सभी को? आपके भी हाथ में ये पंपलेट है, इसमें भी ब्रुश छाप है, वोट दीजिएगा ना ब्रुश छाप पर?
हाँ हाँ, वोट दे।
पर वोट देंगे।
ब्रुश छाप पर वोट देना है और संगीता कुमारी को जिताना है क्या?
संगीता कुमारी।
चलिए, सभी के हाथ में है, जैसा कि आप देखेंगे जी,
संगीता कुमारी को जिताना है।
संगीता कुमारी के जिताना है। चाची आप जो है बुजुर्ग हैं, आप जानते हैं अपने पंचायत को लेकर के, तो क्या कहिएगा कि अब जो है आपके पंचायत में परिवर्तन होना चाहिए, संगीता के साथ हैं आप?
हाँ, संगीता के साथ में जीता है और जिताएगा।
तो वोट दीजिएगा ना पर?
हाँ, वोट दे।
आप क्या कहिएगा?
वोट देगा संगीता के लिए।
किस पर आप वोट दीजिएगा चाची?
वहीं पर देंगे, कहीं इसी पर बुरुज छाप पर।
बुरुज छाप पर देना है। आप किस पर दीजिएगा?
बुरुज छाप।
बुरुज छाप पर। आपका क्या मत है?
बुरुज छाप पर देखें, जिताएंगे, अपना गांव नाम बढ़ाएंगे।
गांव का नाम बढ़ाने का इनका भी इरादा है और गांव का नाम तभी बढ़ पाता है जब प्रधान जो बेहतर होंगे, एक नए सोच के लिए होंगे, एक अच्छा काम करने वाले होंगे। चाची आपके भी हाथ में है और आठवां नंबर पर ब्रुश छाप है, आप किनको वोट करिएगा?
संगीता पर।
संगीता कुमारी को वोट करेंगे। हम यहाँ पे जानने का प्रयास करेंगे जो प्रतिनिधित्व करता है हमारे साथ। आ, सर क्या कहिएगा, आप जो है पूरे पंचायत को देखे हैं कई वर्षों से, और जब प्रधान आप नहीं भी हैं फिर भी आप पूरे पंचायत का सेवा किए हैं अपने स्तर से, क्या कहिएगा लोगों को?
हम चचघरा पंचायत के जितने भी ग्रामवासी हैं, जो भी बड़े बुजुर्ग हैं, सबसे मेरा निवेदन है कि ब्रुश छाप पर वोट देके और जो भी बारह साल में जो कचरा लगा हुआ है ये ब्रुश छाप से साफ करके और इस चचघरा पंचायत में विकास का काम मैं करवाऊंगा। जी चचघरा पंचायत में बहुत सारे ऐसा चीज़ है, नली है और भी है, हर समस्या को हल करवाऊंगी। जिसका किसी का वृद्धा पेंशन नहीं है, वृद्धा पेंशन मैं खुद उसे साइन करवा के मैं खुद ब्लॉक में लेके जाएंगे, किसी को जाने का ज़रूरत नहीं पड़ेगा, मैं खुद वहाँ से करवाएंगे और पास करवाएंगे। जिसका इंदिरा आवास योजना नहीं है, इंदिरा आवास योजना मैं खुद उसको दिलाएंगे। और तरह तरह के जितना भी योजना है, कन्या योजना है, विधवा पेंशन है, बहुत सारे योजना है। सारे योजना मैं धरातल पर ला के और विकास का काम संगीता कुमारी से करवाएँगे। मैं, मेरा सोच है कि जो बारह साल में ये इतना कचरा लगा हुआ है, कोई भी विकास काम नहीं हुआ है, जैसे मच्छरदानी वितरण होना चाहिए, मच्छरदानी वितरण नहीं कराया है। मैं खुद अपने मुखिया से उसको ले जाके हर गाँव में, हर व्यक्ति के घर घर ले जाके मच्छरदानी वितरण करवाऊँगा। और जो भी जितना भी समस्या है, सब समस्या मैं यहीं से बैठ कर ही हर गाँव में मीटिंग करके बैठ के और फैसला कराऊँगा, थाना में केस नहीं जाने दूँगा। बहुत मेरा प्रयास रहेगा, यथाशीघ्र मैं अपने ही स्तर से यहीं से फैसला करके ख़त्म करेंगे और मैं विकास के काम करूँगा। मुझे पैसा के लालच है नहीं, क्योंकि मैं बयालीस साल ये जनता की सेवा किए हैं। अब मैं सेवानिवृत्त हो गया हूँ, मैं चौकीदार था, सेवा सेवानिवृत्त हो गया हूँ। मैं अब पब्लिक जनता के भलाई के लिए ये मैं एक उम्मीदवार को खड़ा किया हूँ और ये उम्मीदवार पूरा विकास के काम करेगा, सोच से काम करेगा, मैंने अपने दिमाग से मैंने पूरा ठीक से काम करेगा, किसी से लेना देना कुछ नहीं, जो भी है रात दिन इसी में लगल रहेंगे हम लोग और विकास के काम करेंगे। ये मेरा सोच है। मुझे एक बार ब्रुश छाप पर वोट दे के भारी मतों से विजय बनाइए, ताकि ये चचघरा पंचायत का मैं उज्जवल कर सकूँ। जैसे कपिलो पंचायत के मुखिया है, वो मुखिया देखिए उसको तीन बार पुरस्कार मिला है और उसको प्रधानमंत्री मोदी जी भी पुरस्कार दिए हैं और हम भी उसी के अनुकूल पर करने का प्रयास करूँगा और मैं उस तरह से ही विकास करने का काम करूँगा। ये मेरा सोच है। ये सोच का आप लोग जनता से मेरा रिक्वेस्ट है, प्रार्थना है कि एक बार मुझे वोट दीजिए और विकास के काम करने दीजिए। घर घर विकास का लहर जोड़ दौड़ा देंगे, गंगा बहा देंगे। इतना विकास हम लाएंगे जो कि आदमी लेने के लिए नहीं चाहेगा कि मुझे नहीं चाहिए, उतना मैं विकास लाऊंगा। और जो मेरा ब्लॉक से अगर जो विकास लाने का काम होगा नहीं होगा, मैं M L A M L A यहाँ लेके जाएंगे, दस गो बुजुर्ग लेके जाएंगे, दस गो महिला को ले जाएंगे और एम एल ए के यहाँ में ये अर्जी विनती करेंगे, उससे कहेंगे कि मेरे, मेरे चचघरा पंचायत के धरातल पर चलिए और देखिए मेरे साथ समस्या क्या है, उसका निदान कीजिए। एम पी साहब अन्नपूर्णा जी है सांसद, उनके यहाँ भी जाएंगे, इन लोग दस बुजुर्ग के ले जाएंगे और वहाँ से भी उनसे कहेंगे झिंझरी तारा का जो रोड है बहुत दयनीय है, बहुत ख़राब है, कोई भी आदमी जाता है मोटरसाइकिल से गिर जाता है। और हमारा एक आदमी दिखाया कि नहीं हाथ देखिए देखिए पूरा मैंने इथी हो गया है, वो सब काम वो जो रोड है मेरा मुखिया का पद का नहीं है, मुखिया से नहीं बना बनाने का चीज़ है, वो एम पी साहब से बोलेंगे, एम पी साहब को ये धरातल पर लाएंगे और ये विकास के काम हम करवाएंगे। उसके कोटा से और भी तीन चार गो रोड है, जैसे एक जोरा सांका रोड है, वो भी रोड ख़राब है, उसको भी रोड बनवाएंगे। एक मुंडा टांड का रोड जो है वो भी है कच्ची रोड, वो भी रास्ता जाने का नहीं, उसको भी बनाएंगे। एक दो बन्हा टांड मोड़ से ये मेहंदी टांड होते हुए हमारा चचघरा तरफ गया है, वो भी रोड ख़राब है, वो भी रोड बनवाएंगे। और जितने भी जहाँ भी मेरा श्मशान घाट है, हर श्मशान घाट में मैं अपने स्तर से वहाँ के जो भी नौजवान लड़का है उसको काम दिलाएंगे और यात्री सेट बना के वहाँ एगो कुआँ भी दिला देंगे। और बारी बारी सबको अपना जितना भी हमारा नौजवान नौजवान लड़का है, हर हर वार्ड में जितना नौजवान लड़का सबका मैं लिस्ट मांगेंगे और लिस्ट मांग के उसको बारी बारी सबको काम देंगे ताकि हमारा पंचायत में पूरा उज्जवल विकास हो सके और विकास का धारा पर हम ले जाएँगे। जहाँ भी मुस्लिम समाज का जहाँ कब्रिस्तान है, उस कब्रिस्तान में मैं कंपाउंड कराने का वादा करते हैं। मैं हमारा फंड में होगा, ठीक है, नहीं तो M P M L A के यहाँ जाएँगे, उसके यहाँ से फंड लाएँगे और उसका हम कंपाउंड करवाएँगे। ये मेरा सोच है, ये मेरा विकास करने का वो इरादा है। बारह साल में अभी तक जितना भी आवंटन आता है, अगला मुखिया जी जो है रिटर्न कर देते हैं। मैं रिटर्न नहीं करूँगा, उससे अधिक मंगा के मैं विकास का काम करूँगा। ये मेरा सोच है, ये मेरा कर्तव्य है और मैं इतना दिन पब्लिक की सेवा किए हैं और पाँच साल हमारा सेवा देखे और सेवा करके मैं विकास करूँगा, पूरे पंचायत को उज्जवल बना दूँगा, घर घर कॉलोनी दे दूँगा, घर घर चापाकल दे दूँगा। और जो भी नल योजना जो चला है, मोदी जी कहें कि घर घर पानी का व्यवस्था करेंगे, घर घर पानी का व्यवस्था करा देंगे, एक कहीं भी टंकर दिला देंगे, टंकर से हर गांव में पानी का व्यवस्था कर देंगे, घर घर पानी पहुंच जाएगा, ताकि हमारा जो भी जनता है सुखी संपन्न रहे। किसी को खाने का पैसा नहीं है, कोई दिक्कत है, कन्या योजना है, हर चीज़ का योजना दिलाएंगे। अगर कोई व्यक्ति ऐसा है जो भूखमरी है, जिसके पास अन्न नहीं है, उसको मैं अन्न दिलवाऊंगा। जितना भी मेरा डीलर है, डीलर से मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि इसके पास नहीं है चावल, इसको दस किलो बीस किलो चावल दीजिए और चावल दिलाने का मैं काम करूंगा। ये मेरा सोच है और मेरा एक मैं कर्तव्य निभाऊंगा, कर्तव्य करूंगा। जो भी जनता मुझे कहेगा, जनता के कहने के अनुसार मैं चलूँगा। जनता जहाँ भी कहेगा कि ये काम करना है, वो काम मैं करूँगा। मैं ये मैं इस मैं ऐसा धारा में ले जाऊँगा कि ये पंचायत हमारा पूरा उज्जवल हो जाएगा और विकसित हो जाएगा, ताकि हमको सबको सम्मान करेंगे। ये मेरा सोच है और मेरा ये कर्तव्य है।
आपके पंचायत में किसानों की संख्या बहुत ज़्यादा है, अधिकतर लोग किसान हैं, खेती करते हैं, उनका रोजगार वही खेती है। तो आप खास करके किसानों के लिए क्या करिएगा?
किसानों के लिए जैसे जितना भी सरकारी तरह के फंड जो निकला है, जैसे नया किसान योजना के लिए नया खाद निकला है, हर योजना को मैं किसान को दिलाएंगे और खेती करने के लिए ऊपर उठवाएंगे। और ज़्यादा देखिए खेल कूद के लिए, खेल कूद के लिए भी लड़के लोग खेल कूद में ज़्यादा मैं आशिक रहते हैं, खेल कूद के लिए भी व्यवस्था करेंगे। हर हर गांव में, हर इथी में एगो खेल कूद का भी मैदान बनवाएंगे और खेल कूद भी करवाएंगे। तरह तरह के जितना भी योजना है, हर योजना में अपने पंचायत में ला के पंचायत का विकास कराने का कोशिश करूंगा और विकास करवाऊंगा। ये मेरा सोच है, ये जो सोचे हैं वो हम करेंगे, क्योंकि मैं बयालीस साल सेवा किए हैं जनता के और फिर मैं सेवा करने के लिए जा रहा हूँ। और मुझे इतना है कि हमारा जो बुरुज छाप है, वो बुरुज छाप पर भारी से भारी मतों से मतों दे के मेरा विजय बनावें, उस पर मोहर लगा के वोट दें और विजय बनावें। मेरा ये कहना है जनता से, बड़े बुजुर्ग माता बहनें सबसे मेरा रिक्वेस्ट है कि भारी से भारी मतों से मेरा आठ नंबर में है, एक से आठ नंबर में मेरा है, जैसे बुरुज छाप, बुरुज छाप पर वोट दें और वोट दे के मुझे विजय बनावें।
तो जैसा कि आपने यहाँ पे सुना कि इनका जो सोच है, बयालीस साल से अपने पंचायत की सेवा किए हैं और अगला जो पाँच साल आने वाला है, जनता से बस यही गुजारिश कर रहे हैं कि एक कीमती वोट हमें दे करके जिताइए। आने वाला जो पाँच साल होगा ये बेहतरीन होगा और पूरे पंचायत की जो है विकास बेहतरीन तरीके से हो पाएगा। हमारे साथ ये सारे लोगों का कहना यही है कि अब की बार ब्रुश छाप पर ही मोहर लगा करके जिताना है और अपने चचघरा पंचायत की जो विकास सुनिश्चित करना है। सर, आप जो है संगीता कुमारी के पति हैं और आप भी अपने पूरे पंचायत से वाकिफ हैं, क्या आपको लगता है कि पूरे पंचायत का विकास अभी तक हो पाया है?
नहीं हो पाया है। और जो छूटा हुआ है वो अब जीतने के बाद सारा काम कंप्लीट करवाएँगे।
छूटने के बाद सारा काम कंप्लीट हो जाएगा। यहाँ पे बहुत सारे लोग हैं, कुछ से हम बात करेंगे। क्या चाचा आपका भी यही पंचायत पड़ता है?
हाँ हमारा पंचायत यही पड़ता है चचघरा पंचायत। लेकिन मैं ये बात सोचा कि जो काम है सो आज दस साल में नहीं हुआ, वो हमारा जो है सो संगीता कुमारी ने करेगी। और जो जनता को ज़रूरी है, वो जनता है को संगीता कुमारी है सो पहुंचाएगी। ये हम लोग का उम्मीद है और हम लोग का भरोसा है।
आपको लगता है कि अभी तक जो है 10-12 साल से विकास हुआ आपके पंचायत का?
नहीं।
तो आने वाला पाँच साल में होगा?
हाँ पाँच साल में हो जाएगा ऐसा मुझे उम्मीद है। इसीलिए हम लोग ऐसो संगीता कुमारी को या कैंडिडेट हम लोग मने मानते हैं और इसको हम लोग ऐसो ये ब्रुश छाप पर वोट दे करके भारी मतों से विजय बनाना है।
और सभी लोगों को क्या कहिएगा आपके पंचायत के जितने भी वोटर्स हैं उनको?
सभी जनता को हम यही बोलेंगे कि एक बार जो है सो संगीता कुमारी को वोट दे करके भारी मतों से विजय बनावें और जो दस साल में काम नहीं हुआ है वो काम है सो पाँच साल में संगीता कुमारी ने करके दिखाएगी और जहाँ तक होगा वहाँ तक सबको है सो बेरोज़गारी जो है वो हटाएगी। ये मुझे उम्मीद है और भरोसा भी है।
तो आपने सुना कि गांव में देखेंगे तो ज़्यादा समस्या होता है शिक्षा का, सिंचाई का, स्वास्थ्य का, तो ये सारा कुछ करने का इनका मकसद है और ये करने का प्रयास करेंगे। तो बस यही कहेंगे पूरे चचघरा पंचायत के जितने भी वासी हैं उनसे मेरा यही कहना रहेगा कि अपना जो कीमती वोट है उसका इस्तेमाल एक अच्छे पर्सन को चुनने में करें, एक अच्छे प्रतिनिधित्वकर्ता को चुनने में करें जो अगला पाँच साल में आपके पंचायत का विकास सुनिश्चित कर पाए। तो Safar Naya Bharat से एक नए चचघरा पंचायत की कामना करते हुए श्याम कुमार के साथ मैं आनंद वर्मा। जय हिंद, वंदे मातरम।